अक्सर दाल, करी और स्प्राउट्स बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मूंग की दाल सौंदर्य को बढ़ाने के लिए बहुत उपयोगी है? चेहरे, शरीर और बालों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए मूंग की दाल एक उपहार से कम नहीं है। यह चेहरे से लेकर हमारे बालों तक की समस्याओं को खत्म करने में मदद करती है। हम आपको बता रहे हैं मूंग की दाल के ऐसे उपाय जिसके इस्तेमाल से आपकी खूबसूरती में और निखार आएगा। आइए जानते हैं कुछ खास tips. Face pack. Dry skin वालों के लिए मूंग की दाल एक जादुई मास्क की तरह है। बस आपको इसके लिए एक मुट्ठी दाल को कच्चे दूध में रात भर भिगो कर रखना है और अगले सुबह इसे बारीक पीस लें। अब इस पेस्ट को साफ चेहरे पर लगाएँ और अगले 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। एक बार जब यह सूख जाए तो इसे पानी से धो लें और अपने चेहरे को थपथपाएँ। यह फेस पैक आपकी त्वचा को कोमल और क्लीन बनाने में मदद करेगा। मुहासे के लिए मूंग दाल उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो चेहरे पर ब्रेकआउट, मुहासों से परेशान हैं। इसके लिए बस कुछ मूंग दाल को रात भर पानी में भिगो दें और अगली सुबह पीसकर इसका पेस्ट बना लें। अब इसमें आधा चम्मच घी मिलाएँ और पूरे चेहरे पर लगाएँ। अपने चेहरे पर धीरे से मालिश करें और इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दें। अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धोएँ और थपथपाकर सुखाएँ। प्रभावी परिणामों के लिए सप्ताह में तीन बार इस पैक का उपयोग करें। सन टैन हटाने के लिए इस वक्त आप पूरे समय अपने घर में ही हैं और यह सही समय है पुराने सन टैन से छुटकारा पाने का, क्योंकि इस समय आप जितना अपनी स्किन की केयर करेंगे उतना ही फायदा आपकी त्वचा को होगा। अगर आपकी त्वचा में सन टैन हो चुका है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप मूंग की दाल का इस्तेमाल कर सकती हैं। टैनिंग हटाने के लिए बस एक मुट्ठी मूंग दाल को रात भर भिगोए और पीसकर पेस्ट बना लें। अब इसमें थोड़ा ठंडा दही या एलोवेरा जेल मिलाएँ और अच्छे से मिलाएँ। प्रभावित क्षेत्र जैसे कि चेहरे या बाहों पर मिश्रण को लगाएँ। इसे 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ दें और ठंडे पानी से धो लें। यह न केवल आपकी टैनिंग को खत्म करेगा बल्कि त्वचा को मुलायम और चिकना भी बनाएगा। बालों के विकास के लिए जो लोग बालों की समस्या से परेशान हैं, जैसे बालों का रूखा होना या झड़ना, उनके लिए मूंग की दाल बेहद फायदेमंद है। इसके लिए बस कुछ मूंग दाल उबालें और पीस लें। इसमें अंडे की जर्दी, नींबू और दही की कुछ बूंदें मिलाएँ और एक पेस्ट बनाएँ। अब इसे अपने बालों पर लगाएँ और 15 मिनट के लिए छोड़ दें। इसे माइल्ड शैम्पू से धो लें और अपने बालों को सुखा लें। इसे सप्ताह में दो बार उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, डेली ऐसी ही यूजफुल टिप्स ट्रिक्स के लिए हमें फॉलो करें। Thanks for watching.